नमस्ते दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने ही चैनल ग्रोपुंजी में दोस्तों आज की वीडियो में बात करने वाले हैं बजाज हिंदुस्तान सोगर लिमिटेड स्टॉक के बारे में जिसकी प्राइज चल रही है 13.35 और इसी स्टॉक में फ्राइडे की दिन साड़े 5% की positive closing देखने को मिली है और सेकंड नमबर का स्टॉक है रतन इंडिया enterprises limited जिसकी प्राइज चल रही है 42.05 और इसी स्टॉक में लगा हुआ है 5% का अपर सरकेट दोस्तों बजाज हिंदुस्तान में almost 2 months से continue downtrend देखने को मिल रहा है जा बजाज हिंदुस्तान में 22 की price एक downtrend देखने को मिला और स्टॉक में 11 रुपे के target देखने को मिले नीचे की तरफ यानि कि almost 50% तक का downtrend देखने को मिला है लेकिन वही से हमें इसी स्टॉक में एक reversal देखने को मिला है और अगर हम बात करें रतन इंडिया enterprise स्टॉक की तो दोस्तों हमें इस स्टॉक में 30 र इस बारे में जानेंगे तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं वीडियो लाश्ट तक जरूर देखिए दोस्तों सबसे पहले हम बात करने वाले हैं बजाज हिंदुस्तान सुगर लिमिटेड स्टॉक के वारे में लेकिन इस स्टॉक के वारे में जानने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे YouTube चनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप हमारे YouTube चनल सब्सक्राइब करें और वेल आइकन को प्रेस करें जिससे आपको हमारी वीडियो की नोटिफेकेशन सबसे पहले मिले और ऐसे ही stock market में stocks की news और stocks की analysis करके आपके लिए लेके मिला एक रमाई से कुछ न्यूज की बज़े से और प्रॉफिट बुकिंग की बज़े से हमें इस स्टॉक में डाउन्टेंड देखने को मिला है मन्थली पर आप देख सकते हैं कि बजाज हिंदुस्तान में 12 रुपीज की प्रैस पर एक सपोर्ट था इस स्टॉक में डाउन् दिखने को नहीं मिलेगा important चीज होती है closing देना डाउन जाना नहीं जिस basis पर आप चार्ट देख रहे है देली पर देख देख रहे हैं तो weekly पर closing और हम देख ला हैं monthly पर तो monthly पर अगर ये साधे 11 रुपे 12 रुपे के नीचे closing नहीं देगा तब तक हमें इस stock में नीचे की तरफ और downtrend देखने को नहीं मिलेगा एक बार के लिए इसे हम weekly पर भी देख लेते हैं दोस्तो weekly पर इस stock ने अपने 200 EMA touch कर के एक reversal दिखाया है daily पर भी देख लेते हैं daily पर दोस्तो आप देख सकते हैं कि stock में काफी अच्छा uptrend बना हुआ है दोस्तो जो भी current price चल रही है 13.35 इस price पर भी अगर आप entry लेते हैं तो दोस्तो आपको जो SL maintain करके चलना होगा वो चलना होगा 11 रुपे का 11 रुपे का SL maintain करके आप एक बार के लिए minimum quantity इस stock में ले सकते हैं minimum quantity इसलिए दोस्तो क्योंकि penny stock है और penny stock में every time minimum quantity ही लेनी चाहिए ज़्यादा amount कर इस ना ले अपना risk calculate करने के बाद या आप किसी भी stock में entry ले और penny stock में entry ले तो आप 11 रुपे का SL maintain करके इस stock में new entry बना सकते हैं जैसे यह stock daily पर अपना 200 इयमें break करेगा यानि कि 15.80 या 16 उसके बाद में हम इस stock में उपर की तरफ और अच्छ तो fundamentally भी कही न कहीं रतन इंडिया infrastructure रतन इंडिया enterprise stock काफी अच्छा देखने को मिल रहा है आप देख सकते हैं कि इस stock ने सिर्फ और सिर्फ वन मंत की अंदर ही 100% के return दिये थे जहां stock में 31 से हमें 58-59 के target देखने को मिले थे वहीं से एक profit booking भी देखने को मिली है दोस्तों ज resistance है वो आपको मैं देखा देता हूँ आप देख सकते हैं कि इस stock में trend line का resistance भी बना हुआ है जैसे यह stock अपना 60 का high break करेगा और उसके उपर जाता है उसके बाद में हमें इस stock में उपर की तरफ और uptrend देखने को मिल सकता है इसलिए current price पर आप entry तो बना सकते हैं और hold करके आपको आने वाले time में रतन इंडिया enterprise के stock में 80 और 88 के भी target देखने को मिल सकते हैं जैसे यह stock 60 को उपर जाता है और जो उपर resistance आएगा वो रहेगा 71 का और 71 break करेगा उसके बाद में हमें इस stock में उपर से आरम तक 90 और 85 के भी target देखने को मिल सकते हैं और long term के view से भी आप इस stock में entry बना सकते हैं क्योंकि दोस्तो रतन इंडिया enterprise ने drone business में और electric bike में investment किया हुआ है जिसका positive impact हमें आने वाले time में देखने को मिल सकता है आपको इस stock में जो uptrend देखने को मिलेगा वो असली uptrend देखने को मिलेगा 56 और 57 के उपर closing basis पर अगर रतन इंडिया enterprise weekly पर close हो मिलेंगे आपको SL maintain करके चलना है 30 रुपे का 30 रुपे का SL maintain करके आप इस stock को hold करके चले और चोटा सा support बना हुआ है रतन इंडिया enterprise के stock में 38 की price पर जहां से इस बार इस stock ने reversal दिखाया है तो दोस्तो आप 30 रुपे का SL maintain करके इस stock को hold करके चल सकते हैं और new entry भी बना सकते ह है आए दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इस वीडियो को like करे शेयर करे और चनल को जरूर सब्सक्राइब करे जैहिन